नमस्कार, मैं सरोजनी पांडे अपने चैनल SARASWATI GANGA में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मेहनत से पढ़ रहे होंगे। तो जैसा कि मैं उपसर्ग पढ़ा रही हूँ, सामान्य हिंदी के अंतर्गत शब्द रचना पढ़ा रही हूँ। शब्द रचना के अंतर्गत मैं पढ़ा रही हूँ उपसर्ग। हमने पढ़ लिया है, तीन उपसर्ग होते हैं और पिछले वीडियो में मैंने बताया हुआ है तत्सम उपसर्ग, तद्भव उपसर्ग और आगत या विदेशी उपसर्ग। ठीक है, तो ये हमने पढ़ लिया है। और तत्सम उपसर्ग का दो वीडियो मुझे बनाना पड़ा क्योंकि तत्सम उपसर्ग जो होते हैं, संस्कृत के जो उपसर्ग होते हैं वे बाईस होते हैं। तो एक वीडियो में पढ़ाया नहीं गया, उसके लिए मुझे दो वीडियो बनाना पड़ा। ठीक है, और उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द मैंने रखे हैं जो अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं। ठीक है, और आज मैं पढ़ाऊंगी आपको तद्भव उपसर्ग। तद्भव का मतलब होता है ऐसे उपसर्ग जो हैं तो संस्कृत के, लेकिन परिवर्तित हो करके वे जो है हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। अब आप पूछे, आप कहेंगे कि कैसे पहचाने कि ये संस्कृत के हैं या इन्हें कितना याद करें। तो आप याद रखिए, यदि तद्भव शब्द है तो उसके साथ तद्भव उपसर्ग लगा हुआ होगा, यानी कि हिंदी के शब्द में ही हिंदी का उपसर्ग लग सकता है। जो संस्कृत का शब्द होगा उसमें संस्कृत का ही उपसर्ग लगेगा। ठीक है, यानी कि संस्कृत का शब्द कैसा होता है, उसका कोई ना कोई वर्ण आधा होता है, आधे वर्ण वाले शब्द होते हैं वे संस्कृत के होते हैं। ठीक है, आधे रय वाले शब्द होते हैं वे संस्कृत के होते हैं। छह से क्षत्रिय वाला, त्रय से त्रिशूल वाला, श्रय श्रय वाला, षटकोण वाला सय, बड़ा वाला सय, इन सबसे जो शब्द बना हुआ होता है वो संस्कृत का शब्द होता है। और जब संस्कृत के शब्द में कोई उपसर्ग लगा हुआ होगा तब वह तत्सम उपसर्ग होगा, संस्कृत का उपसर्ग होगा। लेकिन यदि कोई हिंदी का शब्द है जिसमें बै बै है, ठीक है, छोटा सा है, ठीक है, जय है, तो ऐसे शब्द मतलब कि छ, स्र, त्र, ज्ञ, षटकोण वाला स, सलजम वाला स, व, या, इन सबको छोड़ करके अन्य जिन किसी किसी भी वर्ण से बने हुए शब्द जो होते हैं वो तद्भव शब्द होते हैं। ऐसे तद्भव शब्दों में यदि उपसर्ग कोई लगा हुआ है तो वह हिंदी का ही उपसर्ग होगा और उसे तद्भव उपसर्ग ही कहा जाएगा। इसका मैं छोटा सा वीडियो बनाऊंगी आपको पहचानने के लिए कि तद्भव शब्द कैसे पहचान लो, एक झलक देखते ही तद्भव शब्द कैसे पहचान लो। वैसे मैंने इसका वीडियो बनाया हुआ है तत्सम शब्द तद्भव शब्द का, ठीक है। और इस उपसर्ग को पहचानने के लिए कि कौन सा उपसर्ग किसमें लगा हुआ कैसे पहचाने, तो देखिए अगर संस्कृत का शब्द होगा तो उसमें संस्कृत का उपसर्ग लगा होगा जिसे तत्सम कहते हैं।
यदि हिंदी का शब्द होगा तो वह उसमें हिंदी का उपसर्ग लगा हुआ होगा, ठीक है। तो जो पहचान मैंने अभी बताया है उनको देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें कौन सा उपसर्ग लगा है, हिंदी का या संस्कृत का या फिर विदेशी का। विदेशी शब्द हम पढ़ते ही समझ जाते हैं कि ये विदेशी शब्द है, ठीक है। तो पढ़ाऊंगी आगे अगले वीडियो में, अभी मैं आपको तद्भव शब्द पढ़ा रही हूँ, तो यहाँ ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ, ठीक है। ये मैंने आपकी सुविधा के अनुसार लिख लिया है कि तद्भव उपसर्ग मूल रूप से संस्कृत यानी तत्सम के ही होते हैं, जो परिवर्तित हो करके हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। इनकी संख्या टोटल दस होती है, दस से ज़्यादा कुछ नहीं होता। अगर इन्हें ढेर सारा करोगे तो पंद्रह बीस हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मूल रूप से ये दस ही होते हैं। कौन से? हिंदी के उपसर्ग, तद्भव उपसर्ग, ठीक है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है उपसर्ग, इसका अर्थ, इसका उदाहरण थोड़ा थोड़ा करके जल्दी जल्दी बता देती हूँ। आ या अन, आ या अन, इसका अर्थ होता है, ये किसके अर्थ में प्रयोग होते हैं आ या अन? ये होते हैं किसी चीज के निषेध में, निगेटिविटी में, या फिर किसी की चीज का अभाव हो, वहां कमी दिख रही हो, उसके लिए आ या अन प्रयोग किए जाते हैं। देखिए कैसे, पढ़ मूल शब्द है, इसमें अन जोड़ दिया, हो गया अनपढ़, विपरीत में कर दिया, विलोम शब्द हो गया, ठीक है ना। तो माने कि किस चीज की कमी है यहाँ पर? पढ़ाई की, यानी पढ़ा लिखा नहीं है, निगेटिविटी। अनहोनी यानी कि जो नहीं होना चाहिए था वो हो गया, अनहोनी हो गई, है ना। तो यहाँ किस चीज होनी की कमी दिखा रहा है, ठीक है। अछूत यानी कि अछूत, कोई चीज कहते हैं ना ये अछूत है या अछूत नहीं है, है ना। तो यानी कि इसको छुआ नहीं जा सकता, अछूत माने जिसको छुआ ना जा सके, जिसे स्पर्श ना किया जा सके, अछूत, ठीक है। दिखा रहा है आप। अचेत, एक चेतन होता है, एक चेतन अवस्था होती है, एक अचेतन। अचेत का मतलब होता है मूर्छित होना, ठीक है, जिसको होश ना हो वो अचेत होता है। अथाह, जिसके गहराई का पता ना हो, ठीक है, चाहे वो प्रेम हो, चाहे वो खुशी हो, चाहे वो पानी की गहराई हो, ठीक है, तो उसे कहते हैं अथाह, हो गया। अब दूसरा है उन, ये आपको संस्कृत वाले में भी देखने को मिला था, लेकिन वहां पर हलंत लगा हुआ था। जब हलंत का प्रयोग होगा, यानी कि आधे वर्ण का प्रयोग होगा, आधा नए का, तब वो संस्कृत का होगा, ठीक है, और उसका शब्द भी संस्कृत का ही होगा। तो उनका अर्थ होता है कम, यानी किसी चीज से कम, ठीक है। जैसे उनचास हो गया तो ये पचास से कम है, उनसठ हो गया तो ये साठ से एक, एक कम है, ठीक है, उनहत्तर हो गया ये सत्तर से एक कम है, उन्यासी हो गया ये अस्सी से एक कम है, है ना, उनतालीस लिख रखा है मैंने, ये चालीस से एक कम है, तो उनका अर्थ क्या होता है? कम, ठीक। अब तीसरा है औ, औ का ये हिंदी के शब्द है ना, तद्भव शब्द हैं, हम जैसे उच्चारित कर लेते हैं वैसे ही हम प्रयोग करने लग जाते हैं लिखने पढ़ने में, है ना। तो ये हिंदी के उपसर्ग हैं, औ, औ लगा रहता है, जैसे कहते हैं अवघट, अवघट, है ना? औसत निकालते हैं ना आप, औसत कैसे निकालते हैं? अवतार, अब अगर संस्कृत में रहेगा अवतार तो कैसे लिखा रहेगा जानते हैं? संस्कृत का शब्द ऐसे होगा, अवतार, ऐसे लिखा होगा। लेकिन ये चूँकि हिंदी का शब्द है ना, तद्भव शब्द है ना, तद्भव उपसर्ग है ये, तो ये अवतार ऐसे ही रहेगा, ठीक है। इन्हें पहचान लीजिए, इसमें इसमें अंतर क्या है। अब चौथा है हमारा का या कु उपसर्ग। का या कु का अर्थ होता है बुरा, यानी ये बुरे के लिए प्रयोग किए जाते हैं, बुरे अर्थ में प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कपूत हमने कहा तो कैसा पुत्र है वो? बेकार, बुरा, कपूत। अब ये संस्कृत में होता तो कुपुत्र होता। कुपुत्र यानी जो पुत्र है वो संस्कृत का शब्द है, उसमें जो उपसर्ग जुड़ा हुआ है वो संस्कृत का उपसर्ग है, कुपुत्र, ठीक है, याद रखिएगा। संस्कृत के शब्द में यदि उपसर्ग है तो वह संस्कृत का उपसर्ग है, और यदि हिंदी के शब्द में है, तद्भव शब्द में है, तो वह फिर हिंदी का होगा, तद्भव उपसर्ग होगा, ठीक है, याद रखना। कुचाल, कुचाल चाल होता है इसमें, कुचाल, कुचाल माने टेढ़ी चाल, बुरी चाल, है ना, कहते हैं इसकी चाल अच्छी नहीं है, कहते हैं ना, समझ जाओ इस चीज को। कुढंग यानी कि ढंग इसका अच्छा नहीं है, ढंग बुरा है, ठीक है, ये का और कु का हो गया। अब पांचवा है नी। नी का मतलब होता है रहित, यानी कि जो चीज ना हो, है ना। जैसे निहत्था, हाथ में कुछ नहीं था मारपीट करने के लिए, या फिर कुछ कहीं गए, मिलने गए, ले नहीं गए, निहत्था, ठीक है। निकम्मा यानी किसी काम का जो ना हो उसे निकम्मा कहते हैं। निडर, जिसे डर ना हो, निडर, ठीक है। अब छठा है हमारा पर। पर उपसर्ग का अर्थ होता है पहले की बातें बताना, यानी कि पहले कोई पीढ़ी हो उसके, जैसे पर नाना, पर दादा, पर पोता, है ना। तो ये पर उपसर्ग जो तद्भव में प्रयोग किया जाता है, यह पहले की पीढ़ी को बताने के लिए किया जाता है। अब उसके बाद है सातवां सु सा, है ना, सु या सा, इसका अर्थ होता है अच्छा, यानी अच्छे के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे कहते हैं सुडौल शरीर वाला, है ना, सुडौल शरीर वाला, जहाँ से मतलब ना कोई ज्यादा मोटा हो ना कोई पतला हो, सारे अंग बराबर हो, उसे सुडौल कहते हैं, ठीक है। तो सुडौल का मतलब सुंदर अंग वाला, सुडौल हो, अच्छा है, ठीक है, अच्छा शरीर वाला। अरे कुछ भी हो, पेड़ पौधा कुछ भी हो, आदमी सुडौल, यानी कि जो एक बराबर में हो आकार प्रकार में, उसे सुडौल कहेंगे। सुजान, सुजान का मतलब होता है अच्छी, अच्छे जान, यानी कि कोई अच्छा व्यक्ति होता है उसे सुजान कहते हैं, ठीक है, अच्छा व्यक्ति। सुघड़ यानी कि सुंदर, ठीक है, सुंदर, सुंदर सुघड़ एक स्वभाव को भी कहा जाता है, ठीक है। एक घड़े को भी सुघड़ कहा जाता है। सुघड़ का मतलब घड़े जैसा, घड़ा सुंदर है, ठीक है, सुंदर घड़ा। सपूत, अच्छा पुत्र, है ना, यही होता है। चलिए, आठवां है अध। अब देखिए, एक था संस्कृत में अधाहा अधाहा, उसमें विसर्ग लगा हुआ था तो वो संस्कृत का है ऑटोमेटिक, ठीक है ना। अब यहाँ पर अध लिखा हुआ है, ना संस्कृत, ना तो विसर्ग है, ना हलंत है, इसका अर्थ होता है आधा या अपूर्ण, है ना। जैसे देखो, अध जला, कोई चीज आधी जली हुई है उसको कहेंगे अध जला, है ना। जला जो है मूल शब्द है। अधमरा यानी कि मार मार के अधमरा कर दिया, है ना। अधमरा यानी आधा वो मर चुका था, ऐसा मारा, अधमरा। अध कचरा, अध कचरा का मतलब आधा इसमें कचड़ा है, चाहे वो गेहूं धान हो या चाहे जो कुछ हो, कहते हैं ना अध कचरा है ये। या फिर खाना बना हो, दाल चावल कुछ भी, वो आधा कच्चा हो तो उसे अध कचरा कहेंगे, है ना, उसे कहेंगे अध कचरा। मान लिया दा, चावल दाल कुछ कच्चा है, कहेंगे अध कचरा बना के रख दिया, ऐसे बोलते हैं ना सब लोग। हाँ, तो समझ लीजिए। अध पका, आधा पका हुआ, ठीक है। अध कचरा, आधा कचरा भरा हुआ। अध कचरा उसको भी कहते हैं, अध पका भी कहते हैं उसको, आधा आधा अध कचरा भी कहते हैं। पर यहाँ दो अर्थ निकलता है, एक कूड़ा के लिए और एक किसी चीज को पकने के लिए। यहाँ अध पका एकदम डायरेक्ट ही बता दिया कि आधा पका हुआ है, तो ये ये इसमें प्रयोग होता है। अगला है भर। भर का अर्थ होता है ठीक या पूरा। ये ठीक या पूरे के लिए प्रसिद्ध प्रयोग किया जाता है, जैसे भरपूर, है ना, भरमार, भरसक, भरपेट, ये सभी जो है तद्भव उपसर्ग के हैं, ये भर का। दसवां है हमारा बिन। बिन का अर्थ होता है बिना, यानी बिना के अर्थ में ये प्रयोग किया जाता है। जैसे बिन मांगे, बिन मांगे, बिन खाए, बिन जाने, बिन ब्याही, बिन ब्याही यानी बिना शादी के ही लड़की भाग गई, या बिना शादी के ही लड़के लड़की लड़के ने आ, मतलब अपने घर पे रख लिया, ऐसे कुछ जो कुछ होता है ना, कहते हैं बिन ब्याही ऐसे काम करते हैं ये लोग, है ना, यानी कि घूमने जाना या जो कुछ। तो समझ जाइए आप लोग ज़्यादा समझदार हैं मुझसे, है ना। तो बस अब इतना ही पढ़ाऊंगी। ये तद्भव शब्द थे जो मैंने आपको बता दिया है। तद्भव को पहचानने की सबसे अच्छी ट्रिक है कि आप उसमें ये देखिए कि ये शब्द कैसा है, संस्कृत का है या हिंदी का है। यदि उसमें क्षत्रिय वाला छ, त्रय, ज्ञ, स्र, बड़ा वाला स, षटकोण वाला स और वा या या है तो वह शब्द संस्कृत का है, और यदि ये नहीं है तो वह शब्द हिंदी का है, तद्भव शब्द है। तो इतना ध्यान रखिएगा। और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। खूब इसको शेयर कीजिए। अगर आपको विस्तार से कुछ जानना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। बिना आपके कमेंट के मैं अपने में सुधार नहीं कर सकती। मुझसे क्या गलती होती है, क्या नहीं बता बताया मैंने, क्या छोड़ दिया, या कैसे बताना चाहिए, क्या बताना चाहिए, वो आप कमेंट करेंगे जब भी पता चलेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।